Hello friends, welcome to my YouTube channel KL study. Friends, MPTET varg 2 science की ये हमारी नेक्स्ट क्लास रहेगी और हम अपने पिछले टॉपिक्स को ही यहाँ पर आगे बढ़ाने वाले हैं। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले हमने हमारा जो बायोलॉजी सब्जेक्ट होता है साइंस में उसको स्टार्ट किया था। तो उसका जो फर्स्ट टॉपिक आपके सिलेबस में दिया होता है सजीव जगत, तो उसमें हमने कोशिका और ऊतक के बारे में आपको कंप्लीट जानकारी दे दी है। तो प्लेलिस्ट भी बनी हुई है, आप जा कर के देख सकते हैं। इसके बाद आपको दूसरा टॉपिक, जब आपका कोशिका वाला टॉपिक क्लियर हो जाता है तो पढ़ना होता है वर्गीकरण। इसमें आपको जीव जंतुओं का वर्गीकरण, पादप का वर्गीकरण पूरा पढ़ना होता है। तो आपका जो टॉपिक होते हैं आप क्रमबद्ध तरीके से यदि पढ़ते हैं तो हर चीज़ आपकी आसानी से क्लियर होगी और हर चीज़ आपको समझ आएगी। तो यहाँ पर हम पढ़ रहे थे वर्गीकरण, और वर्गीकरण में आपका जो है द्विजगत वर्गीकरण प्रणाली से लेकर के आपको पांच जगत वर्गीकरण प्रणाली का विकास कैसे हुआ, और जो पांच जगत प्रणाली में आपके पांच जगत बताए गए हैं उनमें से हमारा फर्स्ट जो जगत है मोनेरा जगत, उसको हमने कवर करवा दिया था। इसके बाद हमारा जो दूसरा जगत होता है प्रोटिस्टा जगत, तो प्रोटिस्टा जगत के बारे में भी हमने आपको एक क्लास दे दी है। ये हमारी प्रोटिस्टा जगत की सेकंड क्लास रहेगी और इसमें आपको जो प्रोटिस्टा जगत होता है उसका वर्गीकरण हमने बताया हुआ था, तो उसी को हम यहाँ पर आगे करने वाले हैं। तो यदि आपने इससे पिछले सेशन नहीं देखे हैं, पहले जाकर आप उन्हें देखिए ताकि आपको हर एक चीज़ समझ में आ सके। ठीक है, यदि आप डायरेक्टली यही क्लास शुरू करते हैं तो फिर आपको चीज़ें समझ में नहीं आएंगी, क्योंकि सारी चीज़ें एक दूसरे से जुड़ी हुई होती हैं, तो आपको बीच में कहीं भी छोड़ना नहीं है, हर एक चीज़ को पढ़ते हुए चलना है। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करेंगे। और ये हमारी बायोलॉजी की अभी तक जितनी क्लासें हुई हैं उसमें ये क्लास नंबर 14 रहेगी। इससे पहले हमारी 13 क्लासें हो गई हैं और प्लेलिस्ट भी बनी हुई है, तो आप जा कर के देख सकते हैं। ठीक है, तो प्रोटिस्टा जगत का जो वर्गीकरण आपको बताया, और सबसे पहले तो ये बताया था कि जो आपका प्रोटिस्टा जगत होता है यह प्रकाश संश्लेषण क्रिया कर सकता है। ठीक है, तो फिर आप कहेंगे कि जो प्रोटिस्टा जगत है इसको यहाँ पर रखने की क्या ज़रूरत थी, इसको पादप जगत में ही रख देते, ये अलग से जगत क्यों आया? क्योंकि पादप जगत भी प्रकाश संश्लेषण कर लेता है क्लोरोफिल के माध्यम से। ठीक है, तो आपको बता दें कि जो पादप होते हैं वो बहुकोशिकीय होते हैं, मतलब उनमें एक से अधिक कोशिकाएँ होती हैं, लेकिन जो प्रोटिस्टा जगत में आपके जीवधारी आते हैं वो सब के सब एक कोशिकीय होते हैं। तो इसी आधार पर आपका नया जगत बनाया गया था प्रोटिस्टा जगत। ठीक है, अब इसमें आपको वर्गीकरण में आपको ये भी पढ़ा दिया है, आपके स्वपोषी प्रोटिस्ट होते हैं, मतलब जो अपना भोजन स्वयं बना सकते हैं। फिर आपके परपोषी प्रोटिस्ट जिसमें मृतोपजीवी पढ़ना है, और परपोषी ही होते हैं जो परजीवी होते हैं अर्थात परभक्षी। तो मृतोपजीवी का मतलब होता है जो सड़े गले पदार्थों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं, वो आपके मृतोपजीवी कहलाते हैं। ठीक है, जबकि परजीवी का मतलब होता है कि आपको ये हानि पहुंचाते हैं लेकिन मारते नहीं हैं और लाभ प्राप्त कर लेते हैं, वो आपके परजीवी या इन्हीं को परभक्षी कहते हैं। तो इससे पहले हमारी एक क्लास हुई थी, उसमें हमने आपको स्वपोषी प्रोटिस्ट और इसके तीन प्रकार जो होते हैं ये बता दिया था। क्राइसोफाइट क्या कहलाते हैं, डाइनोफ्लैजिलेट क्या होते हैं, यूग्लिनाइड क्या होते हैं। और ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपके क्वेश्चन आउट करके आते हैं। तो आप एक क्वेश्चन का आंसर कमेंट्स के माध्यम से देंगे। यदि आपने इससे पिछली क्लास पढ़ी है तो आप बताइए कि पादप और जंतुओं के बीच की संयोजी कड़ी किसे माना जाता है। ठीक है, आज के सेशन में हम पढ़ेंगे परपोषी प्रोटिस्ट में मृतोपजीवी जो आपके अवपंक कवक हैं, और परपोषी परजीवी प्रोटिस्ट में पढ़ेंगे प्रोटोजोआ के बारे में। ये भी आपके बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर रहेंगे। यदि आप किसी भी बुक्स से इनको पढ़ते हैं तो आपको बेसिकली समझ में नहीं आएगा, क्योंकि वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें दी गई होती हैं और वहाँ पर कन्फ्यूजन भी उत्पन्न होता है कि इसको हम किस तरीके से समझें। वैसे बुक्स सभी के पास होती है और आप स्वयं से भी पढ़ सकते हैं, लेकिन यहाँ पर अंतर होता है तो समझने का। ठीक है, तो आपको बता दें, एक बात यहीं पर क्लियर कर दें कि आप यहाँ पर देख रहे हैं अवपंक कवक, तो आपको इनको कवक में कतई नहीं लेना है क्योंकि ये कवक से अलग होते हैं। अभी हम इनमें अंतर भी बताएंगे। अब आप कहेंगे कि जब एक कवक है तो फिर कवक जगत अलग से क्यों बना दिया गया, तो वो कवक अलग होते हैं और ये अवपंक कवक अलग होते हैं। अभी आपको इनमें अंतर भी बता देंगे तो सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, तो आइए देखते हैं आपका दूसरा जो प्रोटिस्ट जगत का वर्गीकरण होता है, इसका दूसरा प्रकार परपोषी प्रोटिस्ट अर्थात मृतोपजीवी। ये दोनों परपोषी हैं, लेकिन ये मृतोपजीवी परपोषी होंगे और ये परजीवी। मृतोपजीवी का मतलब होगा कि जो पहले से सड़े गले पदार्थ डले हुए होते हैं उनसे अपना पोषण प्राप्त करते हैं, वो मृतोपजीवी होंगे। लेकिन जो दूसरे जीवधारियों को हानि पहुंचा करके अपना लाभ देखते हैं वो परजीवी कहलाते हैं। जैसे इसका बेस्ट एग्जाम्पल होता है आपका जुआ। क्या होता है? जुआ। ठीक है, या पशु होते हैं उनमें जोंक देखने को मिलता है, तो ये आपके परजीवी होते हैं। ठीक है, इसमें जैसे पादप होता है तो पादप में अलग से परजीवी होता है, आपने पढ़ा होगा अमरवेल करके। ठीक है, तो अभी हम जंतु का वर्गीकरण देख रहे थे यहाँ पर। तो देखिए सबसे पहले परपोषी प्रोटिस्ट में मृतोपजीवी क्या होते हैं। तो सबसे पहले परपोषी प्रोटिस्ट में जो मृतोपजीवी आपका जो प्रोटिस्ट कहलाता है, इसमें पहले आपको पढ़ना है अवपंक कवक। इसको इंग्लिश में स्लाइम मोल्ड कहते हैं। कभी कभी अवपंक कवक ना दे करके इस स्लाइम मोल्ड को ही हिंदी में लिख करके दे देते हैं स्लाइम मोल्ड करके। ठीक है, तो आप याद रखेंगे। अब ये मृतोपजीवी होते हैं परंतु कवक से अलग होते हैं, ये मेन अंतर याद रखेंगे आप। अब ये कवक से कैसे अलग होते हैं बस थोड़ी ही देर में आपको बताते हैं। अब पहले देखिए कि अवपंक जो कवक हैं ये जल और स्थल दोनों में पाए जाते हैं। अभी तक हमने हमारा जो स्वपोषी प्रोटिस्ट पढ़ा उसमें आपको बताया कि लवणीय जल में कुछ होते हैं और कुछ आपके अलवणीय जल में होते हैं। लेकिन आपका यहाँ पर जो अवपंक कवक होंगे वो जल और स्थल दोनों में पाए जाएंगे। लेकिन सबसे ज़्यादा यदि पूछ लें कि कवक अवपंक कवक कहाँ देखने को मिलते हैं तो स्थल में ये ज़्यादा मात्रा में देखने को मिलते हैं और ये अधिकांशतया पीले रंग के होते हैं। अब देखिए ये अवपंक जो कवक है ये कवक से क्यों भिन्न है।
तो सबसे पहले तो समानताएं देखेंगे कि दोनों ही मृतोपजीवी हैं, ठीक है। आपके अवपंक कवक भी मृतोपजीवी हैं और आपके कवक जो कवक जगत होता है उसमें जितने भी जीवधारी आते हैं वो भी मृतोपजीवी होते हैं। तो फिर आप कहेंगे फिर इनको अलग क्यों किया गया, एक कवक ही कह देते इसको। अब देखिए इनका मुख्य अंतर होता है कि जो अवपंक कवक हैं ये एकल कोशिकीय होते हैं, मतलब आपका पूरा का पूरा प्रोटिस्टा जगत ही एक कोशिकीय है। तो आपका अवपंक कवक भी कैसा हो गया, एक कोशिकीय। लेकिन आप जब कवक जगत पढ़ेंगे वहाँ पर देखेंगे कि इसमें सभी जीवधारी आपके बहुकोशिकीय होते हैं, केवल एक अपवाद को छोड़कर जो कि आपका ईस्ट होता है, ठीक है, ये एक कोशिकीय होता है। तो फिर आपके मन में सवाल उठना चाहिए कि जब ईस्ट जो है वो एक कोशिकीय है तो इसको कवक में ही क्यों रखा गया अपवाद बना करके, इसको हम अवपंक कवक भी तो कह सकते हैं। तो देखिएगा ये जो ईस्ट होता है ये क्यों इसमें नहीं डाला गया, तो इसकी जो है एक विशेषता होती है कि अवपंक कवक में कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती, लेकिन ईस्ट एक कोशिकीय जरूर है, इसमें कोशिका भित्ति होती है। इसी कारण से इसको जो ईस्ट होता है पूछ लिया जाता है, तो ये आपका कवक की श्रेणी में आता है, ना कि अवपंक कवक की। तो आप अब समझ चुके होंगे कि अवपंक कवक और कवक में अंतर क्या है, कवक जगत अलग से क्यों बनाया गया, ठीक है। तो अवपंक कवक भी मृतोपजीवी है, कवक भी आपके मृतोपजीवी हैं। ये एकल कोशिकीय हैं, ये बहुकोशिकीय होते हैं। इनमें सेल वॉल यानी कोशिका भित्ति नहीं होती, लेकिन आपके कवक जगत के जीवों में कोशिका भित्ति पाई जाती है, ठीक है। अगला फैक्ट देखिए आपका, इनका शरीर एकल कोशिकीय होता है, किसका, अवपंक कवक का। कोशिका भित्ति नहीं है, अर्थात नग्न जीवद्रव्य बहुकेंद्रीय होता है जिसे प्लाज्मोडियम कहते हैं। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा समझना है, मान के चलिए आपका ये कोई अवपंक कवक है, ठीक है, क्या है, अवपंक कवक है, और इसके अंदर आपका ये क्या भरा पड़ा है, जीवद्रव्य भरा पड़ा हुआ है, ठीक है, जीवद्रव्य भरा है। और इसमें अनेक स्ट्रक्चर आपने देखे होंगे, कोशिका पड़ा होगा तो माइटोकॉन्ड्रिया होगा, इसमें आपके मतलब कोशिकांग बिखरे हुए होते हैं। तो आपका जो अवपंक कवक होता है इसमें जो जीवद्रव्य पाया जाता है इसके बाहरी सतह पर आपकी सेल वॉल नहीं पाई जाती। क्या नहीं पाई जाती, सेल वॉल नहीं पाई जाती। और जब सेल वॉल नहीं होती, कोशिका भित्ति नहीं होती, तो इस जीवद्रव्य को जब कोई बाहरी आवरण नहीं है तो हम इसे क्या कह देते हैं, नग्न जीवद्रव्य। और जो नग्न जीवद्रव्य इसको कह देते हैं ये कैसा होता है, बहुकेंद्रकीय। अब आप कहेंगे कि प्रत्येक कोशिका में एक केंद्रक होता है, लेकिन आपका जो अवपंक कवक होता है इसमें एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, बल्कि बहुत सारे केंद्रक देखने को मिलते हैं, तो इसे बहुकेंद्रक कह देते हैं, ठीक है। और यह जो बहुकेंद्रक होता है यही आपका प्लाज्मोडियम कहलाता है। तो आपको यहाँ एक अंतर ये भी याद रखना है कि ये जो प्लाज्मोडियम है ये एक प्रकार का स्ट्रक्चर है अवपंक कवक में। अभी आप आगे चल के जब प्रोटिस्टा पढ़ेंगे, सॉरी प्रोटोजोआ पढ़ेंगे, तो प्रोटोजोआ में भी आपका एक स्पीरोजोआ करके आता है, स्पीरोजोआ प्रोटोजोआ के वर्गीकरण में, उसमें आप प्लाज्मोडियम जीव पढ़ेंगे, ठीक है। क्या पढ़ेंगे? प्लाज्मोडियम जीव पढ़ेंगे। लेकिन यहाँ जो ये दिखाई दे रहा है ये एक स्ट्रक्चर है, संरचना है, ठीक है। आप समझे कि नहीं समझे आपको बताना है, ठीक है। ये कैसा हो गया जीवद्रव्य, इस पर कोई बाह्य आवरण नहीं है, मतलब ये कैसा हो गया नग्न जीवद्रव्य, और इसमें बहुकेंद्रक होते हैं। और यह जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है यही आपका प्लाज्मोडियम है। ये किसकी विशेषताएं हैं आपके अवपंक कवक की। अब देखिए अवपंक कवक, मान के चलिए दो प्रकार की परिस्थिति प्रत्येक जीव के जीवन में आती हैं, प्रत्येक प्राणी के जीवन में आती हैं। एक तो अनुकूल परिस्थिति और एक प्रतिकूल परिस्थिति। मान के चलिए आपको भूख लगी है और आपके सामने भोजन पड़ा है, तो ये तो आपकी अनुकूल परिस्थिति है कि आप आसानी से खा लेंगे। आपको गर्मी लग रही है और आपके पास में कूलर या पंखा है तो आप तुरंत हवा ले लेंगे, मतलब ये आपके अनुकूल है, ठीक है। और प्रतिकूल क्या होगा, आपको बहुत तेज़ी से प्यास लगी है और पास में पानी भी नहीं है और दूर दूर तक उसकी संभावना भी नहीं है कि पानी मिलेगा, तो ये आपके कैसी हो गई, प्रतिकूल परिस्थिति हो गई। तो उसी तरीके से आपके अवपंक कवक में भी दो स्थितियां देखने को मिलती हैं। अवपंक कवक का मतलब है, ये भी आप याद रखेंगे, जो अवपंक कवक होते हैं ये कैसे हैं आपके मृतोपजीवी हैं, मतलब ज़्यादातर सड़ी गली पत्तियां जहाँ पर जल उपस्थित होगा, जहाँ आपका भोजन इसको मिलेगा, वहाँ पर ये पाए जाते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो अवपंक कवक है इसको अनुकूल परिस्थिति यदि मिल रही है, मतलब सड़ी गली चीज़ें इसको मिल रही हैं, तो वहाँ पर ये क्या करेगा, विकसित होगा और ज़्यादा इसका विकास होगा। तो ये जो है अवपंक कवक बहुत ही सूक्ष्म होते हैं, हमें दिखाई नहीं देते साधारण आँखों से, लेकिन जब इनको अनुकूल परिस्थिति मिलती है तो यही एक अवपंक कवक जो है दूसरे जो अवपंक कवक होते हैं इनके साथ में मिल जाता है और बहुत पास पास ही आ जाते हैं और इससे एक प्रकार की कॉलोनी का निर्माण कर लेते हैं, ठीक है। तो जो अनुकूल परिस्थिति होती है अवपंक कवक की तो वो मिल करके एक साथ क्या बना लेते हैं, कॉलोनी। लेकिन जो आपकी प्रतिकूल परिस्थिति होती है, मतलब इनको सड़े गले पदार्थ नहीं मिल पाते भोजन के रूप में, तो यहाँ पर क्या होते हैं कि जो अवपंक कवक होते हैं वो दूर दूर स्थित होते हैं और ये नष्ट होने की कगार पर आ जाते हैं, ठीक है। तो ये नष्ट होने से बचने के लिए बहुत हद तक सिकुड़ जाते हैं और सिकुड़ कर एक इस तरीके की संरचना बना लेते हैं और बीच में इसके जो बीजाणु हैं वो भरे हुए होते हैं। तो जो ये स्ट्रक्चर बनाते हैं, सिकुड़ जाते हैं, ये फलनकाय कहलाता है। इसके अंदर बीजाणु का निर्माण हो जाता है और जो अंदर बीजाणु बनते हैं उसके ऊपर कोशिका भित्ति होती है। अभी आपने क्या पढ़ा कि आपके अवपंक कवक पर कोशिका भित्ति नहीं देखने को मिलती, लेकिन जब ये दूर दूर प्रतिकूल परिस्थितियों में आपके कवक स्थित होते हैं तो ये सिकुड़कर एक रचना बना लेते हैं जिसे फलनकाय कहते हैं। इसके अंदर ये बीजाणु होते हैं और इन बीजाणुओं के ऊपर फिर क्या बन जाती है, आपकी सेल वॉल बन जाती है जो इनको नष्ट होने से बचाती। फिर ये बीजाणु जो होते हैं जब इनके मतलब विभाजन होता है तो ये फट जाती है संरचना और बीजाणु बिखर जाते हैं और ये बच जाते हैं नष्ट होने से। क्यों बच रहे हैं? क्योंकि इनके ऊपर सेल वॉल आ गई है, ठीक है। जैसे ही फिर इनको पुनः से अनुकूल परिस्थिति मिलेगी तो ये फिर से विभाजन करेंगे और ये सेल वॉल फट जाती है और विभाजित होकर बहुकेंद्रक का निर्माण कर देती है। तो आपने देखा कि आपका अवपंक कवक क्या कहलाता है, आपको हर एक चीज़ क्लियर हुई होगी, ठीक है। अब हम देखेंगे आपका परपोषी, तीसरा प्रकार जो है प्रोटिस्ट का। परपोषी में परजीवी आपके प्रोटिस्ट, परजीवी का मतलब जो दूसरे जीवों से तो लाभ ले लेते हैं, उनको हानि पहुंचाते हैं लेकिन मारते नहीं हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको पढ़ना है प्रोटोजोआ। प्रोटोजोआ की खोज पूछ लें यदि किसने की थी तो ल्यूवेन हॉक ने प्रोटोजोआ की खोज की थी। अब आपके जो ल्यूवेन हॉक है इन्होंने 5 प्रकार के जीवित जो है कोशिकाओं की खोज की। सबसे पहले तो आपके जीवाणु की खोज इसने की, इसके बाद आपके यही प्रोटोजोआ की खोज इसने की, इसके बाद आपका जो है 3 चीज़ें और जो आपका शुक्राणु होता है उसकी भी इसने खोज की थी। तो इस तरीके से आपके जो RBC होते हैं, ठीक है, RBC red blood cells, इसकी भी खोज इन्होंने की थी। तो इस तरीके से जो टोटल है 5 प्रकार के इन्होंने जीवित जीवाणुओं की खोज की। फिर है प्रोटोजोआ परजीवी या परभक्षी हो सकते हैं, तो आपको बता दिया परभक्षी मतलब दूसरे जीवधारियों से पोषण प्राप्त करके उनको हानि पहुंचाना लेकिन मारते नहीं हैं। अब प्रोटोजोआ का भी अपना वर्गीकरण होता है, तो गमन अंगों के आधार पर। गमन का मतलब है कि एक स्थान से दूसरे स्थान पर गति, मोशन के कारण ही जो प्रोटोजोआ होते हैं इनको 4 वर्गों में वर्गीकृत कर दिया जाता है। तो गमन अंग क्या कहलाते हैं? जैसे पूछ लें कि अपने गमन अंग क्या है, तो पैर अपने गमन अंग हैं जो हमें एक जगह से दूसरी जगह पहुंचा दे रहे हैं। उसी तरीके से जो प्रोटोजोआ होते हैं इनमें गमन अंग के आधार पर इनको 4 वर्गों में वर्गीकृत किया गया है। तो पहले होते हैं अमीबीय प्रोटोजोआ, कसाभिकीय प्रोटोजोआ, पक्षमाभी प्रोटोजोआ और स्पोरोजोआ। तो आप देख पा रहे हैं इनके नाम से ही स्पष्ट है, अमीबीय प्रोटोजोआ जो होंगे इनमें गमन अंग क्या होंगे, तो ये कूटपाद होते हैं। अभी आपको बताएंगे कूटपाद कहलाते क्या हैं। कसाभिकीय प्रोटोजोआ में आपके कसाभिका गमन अंग होगा, कसाभिका। अब आपने कसाभिका नहीं सुना होगा लेकिन फ्लैजिला जरूर सुना होगा। तो जो फ्लैजिला होता है इसी को हिंदी में कसाभिका कहते हैं, ठीक है। तो जिन जीवों में गमन अंग फ्लैजिला होता है वो कसाभिकीय प्रोटोजोआ होंगे। पक्षमाभी प्रोटोजोआ में पक्षमाभ गमन अंग होता है। पक्षमाभ का मतलब होता है सीलिया, ठीक है। अंतर इनमें केवल इतना होता है कि जो आपके फ्लैजिला होते हैं इनका जो संरचना है, स्ट्रक्चर, वो लंबा होता है और ये छोटे होते हैं सीलिया। और स्पोरोजोआ में गमन अंग नहीं होता, तो फिर आप कहेंगे कि फिर ये कैसे गमन करते हैं, और जब गमन अंग नहीं है तो इसको प्रोटोजोआ में क्यों डाल दिया गया, ठीक है, गमन के आधार पर। तो अभी बताएंगे कि इनमें गमन अंग नहीं होता, लेकिन जो ये स्पोरोजोआ होते हैं ये संक्रमण किसी वाहक के माध्यम से करते हैं। तो अब एक एक करके हम इनको देखते हैं। सबसे पहले अमीबीय प्रोटोजोआ। तो अमीबीय प्रोटोजोआ आपके समुद्री जल में और स्वच्छ जल में तथा नम मृदा में पाए जाते हैं। आपने खूब अमीबा का स्ट्रक्चर बनाया होगा और खूब इसके बारे में पढ़ा भी होगा, ठीक है। इनका गमन अंग कूटपाद होता है, ठीक है। पाद का मतलब होता है पैर और कूट का मतलब होता है, यहाँ पर आपको बता दें कि इनकी कोई आकृति निश्चित नहीं होती। जैसे हमारी आकृति निश्चित है कि हमारे जैसे जो मतलब जो कूट होते हैं, कूट पाद, पाद का मतलब होता है कि जो हमारे शरीर से संरचनाएं बाहर निकली हुई होती हैं, जैसे हमारे दोनों हाथ, हमारे दोनों पैर, ये क्या हो गए, पाद कहलाते हैं, ठीक है। लेकिन जो कूट होते हैं, कूट का मतलब यहाँ पर ये होता है कि इनकी आकृति अनिश्चित है, निश्चित नहीं है। जैसे हमारे हाथ जो हैं हमारे निश्चित स्थान पर है, ऐसा नहीं है कि पीछे से हमारी पीठ के इधर से मतलब हाथ निकल जाएं या पेट से हाथ निकल जाएं, ऐसा नहीं होता। पैर अपने यथा स्थान पर हैं। लेकिन आपका जो अमीबीय प्रोटोजोआ होता है, इसमें जो कूटपाद इसका गमन अंग है तो ये निश्चित नहीं होता। आपने अमीबा की आकृति खूब पढ़ी होगी, इस तरीके से इसका स्ट्रक्चर बना दिया जाता है ऐसा करके, ठीक है, ऐसा। और जो आप ये देख रहे हैं यही कूटपाद कहलाती, मतलब इनमें ऐसा नहीं है कि केवल इधर ही कूटपाद होंगे, कहीं भी हो जाते हैं, ठीक है। तो ये जो कूटपाद हैं ये इनको गमन में तो सहायता करते ही हैं एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने में, साथ ही साथ ये भोजन को पकड़ने में भी सहायता करते हैं, ठीक। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है अमीबा प्रोटियस, ये समुद्री जल में पाया जाता है सबसे ज़्यादा। और दूसरा है एंट अमीबा हिस्टोलिटिका, यह स्वच्छ जल में। अब आपका जो एंट अमीबा हिस्टोलिटिका है, आपने पढ़ा होगा, स्वच्छ जल यदि हम नहीं पीते, गंदला पानी पीते हैं, प्रदूषित पानी पीते हैं, तो उससे हमारी जो है आंतें प्रभावित हो जाती हैं और इससे हमें पेचिश रोग हो जाता है। तो पूछ लिया जाता है कि जो पेचिश रोग है वो किस प्रोटोजोआ के कारण होता है, तो एंट अमीबा हिस्टोलिटिका प्रोटोजोआ के कारण होता है। दूसरा प्रकार है आपका पक्षमाभी प्रोटोजोआ। कौन सा है दूसरा प्रकार आपका? पक्षमाभी प्रोटोजोआ। दूसरा प्रकार रहेगा, इनका गमन अंग पक्षमाभ है अर्थात सीलिया है। क्या है? सीलिया होता है। इस वर्ग के ज़्यादातर ये जो जीव हैं रोग उत्पन्न करते हैं। इसका उदाहरण हो जाएगा ट्रिप्नोसोमा गैम्बियंस। यह दूसरे जीवों की लार में देखने को मिलता है, जैसे सीसी मक्खी की लार में मिलता है, ठीक है। जो आपका ट्रिप्नोसोमा गैम्बियंस प्रोटोजोआ है, सीसी मक्खी की लार में मिलता है, इससे मनुष्य में निद्रा रोग हो जाता है, ठीक है। अगला प्रकार है कसाभिकीय प्रोटोजोआ। तो इसका सॉरी यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है, यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पक्षमाभी लिखा हुआ है, तो पक्षमाभी का मतलब होता है यहाँ पर आपका फ्लैजिला। क्या हो जाएगा? फ्लैजिला, ठीक है, फ्लैजिला। इनका जो स्ट्रक्चर होता है थोड़ा सा कैसा होता है, लंबा आकृति इनकी होती है। कसाभिकीय प्रोटोजोआ में कसाभिका यानी सीलिया, सीलिया गमन के साथ साथ भोजन को आगे बढ़ाने में एक जीव द्विकेंद्रकीय होते हैं, इनमें पैरामीशियम कॉडेटम आ जाएगा। तो आपने पैरामीशियम का स्ट्रक्चर देखा होगा, इस तरीके से होता है ऐसा करके। और इसमें ये जो गमन अंग आप देख रहे हैं, छोटी छोटी संरचनाएं होती हैं जो ये आपकी कहलाती हैं सीलिया अर्थात इन्हें कसाभिका कहते हैं, ठीक है। सीलिया गमन के साथ साथ भोजन को आगे बढ़ाता है। ये दुई केंद्र की, आपने पैरामीशियम में देखा होगा एक छोटा केंद्रक और एक बड़ा केंद्रक होता है। इनमें आपका समसूत्री विभाजन होता है और इसमें सूत्री विभाजन देखने को मिलता है। इसका उदाहरण हो जाएगा पैरामीशियम कॉडेटम। इसको चप्पल जीव भी कहा जाता है, चप्पल की आकृति का ये होता है। लास्ट प्रकार है स्पोरोजोआ। तो ये ज़्यादातर परजीवी होते हैं। इस समूह के जीवों में गमन अंग नहीं होता। तो फिर आप कहेंगे ये संक्रमण कैसे करते हैं, तो इसका संक्रमण जो है किसी वाहक के माध्यम से होता है। ये वाहक आपके वायु भी हो सकती है, जल भी हो सकती है, अन्य जीव जंतु भी हो सकते हैं, जैसे प्लाज्मोडियम। तो प्लाज्मोडियम अभी आपको वहाँ पर बताया था, वो एक स्ट्रक्चर था, लेकिन ये एक जीव का नाम है, ठीक है। तो प्लाज्मोडियम जो है इसका वाहक मादा एनाफिलीज मच्छर होता है और इसके माध्यम से संक्रमण करता है। तो I hope आपको आपका जो दूसरा प्रकार है प्रोटिस्ट जगत वो आसानी से समझ में आ चुका होगा। इसके बाद हम अगला जो जगत होगा कवक जगत या फिर जो भी जगत आपका पादप या जंतु जगत जो होगा उसको हम स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट सेशन में, ठीक है। यदि आपको क्लास पसंद आई है और चीज़ें समझ में आती हैं तो वीडियो को शेयर ज़रूर करें और यदि आपका कोई डाउट बनता है तो आप वो भी कमेंट्स के माध्यम से पूछ सकते हैं। Thank you.